एक बार रहती थी एक मम्मी बकरी एक कुटिया में जंगल के किनारे उसके साथ छोटे बच्चे थे जुनसे वो बहुत प्यार करती थी कभी-कभी मम्मी बकरी को कुटिया छोड़ कर जाना पढ़ता था खाना लाने के लिए और आज उसको वही करना था उसने अपने बच्चो को बुलाया और कहा? गॉर से सुनो बच्चो, मुझे बाहर जाना है खाना लाने, सब ध्यान से रहना क्योंकि मैंने सुना इस इलाके में एक भेड़ीय घूम रहा है वो बहुत ही खतरनाक है और अगर उसने तुम सब को देख लिया तो वो सब को खा जाएगा वो बहुत शातिर है और किसी और के रूप में भी आ सकता है उसकी आवाज बहुत कठोर है और उसके पैर काले तो नजर रखना और घर में ही रहना किसी को भी अंदर आने नहीं देना चिंता मत करो मम्मी हम बहुत सावधाने से रहेंगे हम किसी के लिए भी तरवाजा नहीं कोलेंगे आप आराम से जाओ और अंदर से जब उन्होंने ताला लगाया तब वह वन की और निकल पड़ी उसी समय वो भेड़िया जो पेड़ के पीछे चुपा था वाहार निकलाया मम्मी बकरी के जाते ही दरवाजे पर गया और खट-खटाया कौन है दरवाजा खोलो मैं मम्मी हो और मैं तुम सब के लिए अच्छे अच्छे चीज़े लाई हो परन्तु भेड़िया की कठोर अवाज को सुनकर उन्हें समझ आ गया कि वो उनकी मा नहीं थी तुम हमारी मा नहीं हो हमारी मा की अवाज बहुत मधूर है और तुम कितने कठोर लगते हो तुम भेड़िया हो ना चले जाओ यहां से भेड़िया वहां से चला गया ये सोचते हुए कि अववा अपनी अवाज को कैसे बदले एक पेड की पास गया और मधू मक्की का छत्ता को पूरा खा गया अपनी आवाज को मधूर बनाने के लिए फिर से कुटिया की पास गया और दरवाजा खट-खट आया दरवाजा खोलो प्यारे बच्चो मैं आ गई और तुम सब के लिए अच्छी चीज़े लाई हो हमारे ममी के पेर इतने बड़े और काले नहीं है उनके छोटे और अच्छे हैं तुम भेडिया हो ना जाओ यहां से भेडिया चला गया यही सोचते हुए कि अब वह अपने पेरों को कैसे बतलेगा अच्छानक से उसे एक युक्ती सुची एक रोटी वाले की दुकान पर गया और अपने पेरों को आटे में डुबो दिया फिर वापस उस कुटिया की पास आया अब मैं देखता हूँ यह बकरी दर्वाजा कैसे नहीं खोलेंगे फिर से दर्वाजा खट-खटाया दर्वाजा खोलो प्यारे बच्चो मैं हूँ मामी और मैं तुम सब के लिए मजीदार खाना लाई हूँ सबसे बड़ा बकरा जो था उसने कहा अपने पैर दिखाओ ताकि हम देखे कि तुम सच में हमारी मा हो या नहीं भेडिया ने अपने आटे वाले पैर दिखाए देखा मैं ही हूँ इस बार अब खोल दो बकरों को लगा कि इस बार सच में उनकी मा वापस आ गई और फिर सबसे बड़े वाले ने धीरे से दरवाजा खोला तुरंट भेडिया अंदर खुसाया और सब पे घरजने लगा छोटे बकरे इधर उधर भागने लगे खुद को बचाने के लिए एक ने मेच की नीचे चिपने की कोशिश की पर भेडिया उसको पकड़के खा गया एक बरतन के पीछे पर भेडिया उसको भी खा गया तीसरा कोठार में गया पर भेडिया उसको भी खा गया चो था अपनी मा की कुर्सी के पीछे पर भेडिया ने उसको भी पकड़ा पांचवा बिस्तर के नीचे पर भेडिया ने उसको भी पकड़ लिया छट्टा टाप में छुपने की कोशिश की परन्तु भेडिया उसको भी खा गिया केवल सबसे आखरी और सबसे छोटा बगरा सुरक्षत पुराने घड़ी के पीछे चुपा था जब भेड़िया को कोई और नहीं मिला तो उसने कहा मुझे याद तो नहीं आ रहा, यहां कितने थे, छे या साथ पता ही नहीं चला मैंने कितनों को खाया हाहा हा चलो, मेरा पेड़ तो भर गया है, भुड़ा आराम कर लू, अगर और कोई बचा, तो मैं बाद में उसको देख लूँगा तो भेड़िया गया बाहर और एक सेप के पेड़ के नीचे आराम से सो गया जल्दी वक खरांटे लेते हुए गहरे नींद में चला गया कुछ देर बाद मम्मी बकरी खाना लेकर वापस आई और घड़ पे सब कुछ बिखरा हुआ देखकर परिशान हो गई तो उससे समझ आ गया कि भेड़िया ही उधर आया होगा मम्मी बकरी जोर-जोर से रोने लगी, अचारक से उसने एक छोटी सी आवाज सुनी मम्मी, आप ही हो क्या? हाँ बच्चा, मैं ही हूँ, कहा हो और इधर क्या हुआ? सबसी छोटा बकरा बाहर निकलाया और अपनी माँ को सारी खटना सुनाई ए भगवान, नहीं, ये क्या हो गया? मम्मी मकरे ने सोचा कि वो खुद देखेगी अगर कोई बचा या नहीं तो तब ही उसने पेड के नीचे मोटे भेड़या को देखा, खरांटे मारते सोते हुए नजदी गई तो उसने देखा कि भेड़या के पेट के अंदर से कुछ हिल रहा था उसको लगा शायद उसके बचे अभी भी जन्दा है जल्दी वह अपने घर गई और एक बड़ी से कैंची को ले आई उसने भेड़या के पेट को काटा तो उसकी सारे बचे बाहर निकलाए मम्मी बकरी बहुत खुश हो गई भेड़या इतना लालची था कि उसने बकरों को खाने के बज़ाए सीधा निंगल लिया था फिर उसने अपने बच्चों को कुछ पत्थर इखटा करने को कहा और एक सुई धागा ले आई इसके पेट में सारे पत्थरों को भर दो और फिर मैं उसको वापस सीधूंगी तब ही ये भेड़या सबक सीखेगा सब बच्चे बड़े बड़े पत्थर ले आए और मम्मी बकरी ने सारा कुछ भेड़या के पेट में भर डाला भरने के बाद भेड़या के पेट को धागे से वापस सीधाला काम खतम होने के बाद सब वापस कुटिया में चले गए और भीडिया के जागने का इंतिजार कर रहे थे कुछ देर बाद भीडिया जागा और अपने आपको भारी और ठका हुआ महसूस किया भीडिया बहुत प्यासा था बहुत मुश्किल से उसने अपने आपको खड़ा किया और दर्द से चिलाने लगा मैं इतना प्यासा हूँ मैं पूरी की पूरी नदी को पी जा सकता हूँ नदी के पास गया और जब पानी पीने के लिए नीचे जुका तो भीडिया पत्थरों की भार से फिसल गिर पड़ा और नदी में ही दूब मरा भीडिया मर गया भीडिया मर गया मम्मी बकरी ने फिर अपने बच्चों को बुलाया सुनो मेरे बच्चों सबसे पहले हम घर की सफाई करेंगे और फिर हम एक बड़ा सा जश्न मनाएंगे उन सब चीजों के साथ जो मैंने तुम लोगों के लिए जंगल से लाया है और फिर साथ छोटे बकरों ने सीखा कि कभी भी किसी भी अंजान की बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि बुराय का अंत हमेशा होता है